हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? मस्त मजे में। चलो तो ये अपना लास्ट लास्ट चैप्टर है, सॉरी लास्ट लेक्चर नहीं, लास्ट चैप्टर है, chapter number 17, that is measurement. ठीक है, इसके बाद तो आप एकदम फ्री, पूरे मैथ्स में 150 में से 150 नंबर लाने के लिए एकदम तैयार हो जाओगे। तो अभी मेजरमेंट, सबसे पहले अपन ये देखेंगे कि मेजरमेंट इंपॉर्टेंट क्यों है, वाई मेजरमेंट इज इंपॉर्टेंट। देखो बैकग्राउंड मित्रों, तो देखो वाई मेजरमेंट इज इंपॉर्टेंट, ये अपने लिए सबसे पहला टॉपिक होने वाला है कि क्यों मेजरमेंट इंपॉर्टेंट है। तभी तो अपन पढ़ेंगे कि भैया मेजरमेंट करना है चीजों को, क्यों इंपॉर्टेंट है, इस चीज के बारे में पता रहेगा तो अपने अंदर ज्यादा जिज्ञासा होगी इस चैप्टर को पढ़ने की। फिर उसके बाद अपन पढ़ेंगे मैट्रिक सिस्टम क्या होता है, ऐसा यूनिट क्या होता है, फिर यूनिट्स क्या क्या होते हैं मैट्रिक सिस्टम में, फिर length, weight, time, area, volume और इंडियन करेंसी, इन सबका मेजरमेंट करेंगे। और लास्ट में थोड़ा सा टेम्परेचर का मेजरमेंट की भी बात करेंगे। ठीक है, जो आजकल आपको पता होगा कोरोना में कुछ ज्यादा टेम्परेचर वो चेक किया जाता है कहीं पर भी आप जाओ तो। तो ये सारी बातें मेजरमेंट, वो जो आप टेम्परेचर बॉडी का नापते हो वो भी मेजरमेंट हुआ, नापना कि कितना टेम्परेचर है। हर चीज आपको टेबल बनानी है, आप लेंथ नाप रहे हो तो वो मेजरमेंट हो गया, हर चीज मेजरमेंट है। तो चलो बिना किसी देरी के पहले ये स्टार्ट करते हैं कि वाई मेजरमेंट इज इंपॉर्टेंट। अब मान लो आप फोन में, ठीक है, अभी लॉकडाउन में कहीं जा तो सकते नहीं, फोन में आपने एक फोन किया एक जगह जहां पर टेबल्स बनती हैं और आपने बोला भैया मेरे को एक बहुत बड़ा टेबल चाहिए। वो सामने वाला परेशान, भाई कितना बड़ा ये तो बता, नहीं तो कैसे बनाऊंगा। तो फिर इसने क्या किया, इसने बोला सर दो हाथ के बराबर बना दो। वो बोला चलो ठीक है। अब एक बात बताओ, हो सकता है भैया आपका हाथ छोटा हो उसका बड़ा हो, या आपका बड़ा हो उसका छोटा हो, तो एक रफ आइडिया तो आ गया, ठीक है दो हाथ के बराबर इतना बन जाएगा, बट क्या एग्जैक्ट आपको जो टेबल चाहिए था वो बन पाया क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि आपने ये तो बोल दिया, चलो आपने एक, एक तरीके से ये यूज किया दो हाथ के बराबर, एक हाथ और एक हाथ, दो हाथ के बराबर आपने बोला, लेकिन क्या ये हाथ सबका बराबर है? नहीं। तो यहां पर अपन को एक क्वांटिटी के जो है वो डिफाइन करने की जरूरत पड़ी, that is length. कौन सी क्वांटिटी डिफाइन करने की जरूरत पड़ी? लेंथ। लेंथ क्या बताता है? साइज बताता है। लेंथ, विड्थ, हाइट, किसी भी ऑब्जेक्ट का साइज जब नापना होता है तो उसके लिए अपन एक क्वांटिटी यूज करते हैं, उस क्वांटिटी को अपन ने बोला लेंथ। अब इस क्वांटिटी के लिए एक यूनिट चाहिए। यूनिट मतलब एक ऐसी चीज जो पूरे दुनिया में, पूरे वर्ल्ड में फिक्स्ड हो, ठीक है, और सबके पास उसकी मान्यता हो, सब माने भी। अब मान लो अगर मैं अभी यहां पर एक यूनिट बना दूं, सौरभ यूनिट, वाह भैया वाह, बस मैं ही मान रहा हूं, मेरे स्टूडेंट्स मान रहे हैं और किसी को पता ही नहीं है, तो यूनिट काम की है क्या? नहीं। अपन को ऐसी चीज चाहिए कि भैया इस, इस लेंथ को अपन मान लो, मैं बोल, मैंने बोल दिया कि चलो इतने लेंथ को मैं सौरभ बोल रहा हूं, अब इतना लेंथ पूरी दुनिया में मानना चाहिए कि हाँ भाई इतने लेंथ को सौरभ बोलेंगे तो सौरभ एक यूनिट हो जाएगी, बट नहीं। तो अपन जो यूनिट पढ़ते हैं that is metre, centimetre, ये आपने सुना होगा, मीटर, सेंटीमीटर, ये सब लेंथ की यूनिट है, फिक्स्ड है। एक मीटर इतना होता है, आप मार्केट से स्केल लेके आओ आपको एग्जैक्ट पता चल जाएगा एक मीटर कितना होता है। अमेरिका में कोई बैठा है उसके पास भी एक मीटर उतना ही, कनाडा में कोई बैठा है उसके पास भी एक मीटर उतना ही। Are you getting my point?
तो मेजरमेंट जरूरी है, और मेजरमेंट करने के लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट, कुछ स्केल भी जरूरी है। तो इस स्केल को अपन ने बनाया यूनिट के हिसाब से, जैसे एक मिनट, एक मीटर का, एक सेंटीमीटर का, दस सेंटीमीटर का अपन ने स्केल्स बना दी और उसको फिक्स कर दिया कि भैया चाहे इंडिया हो या नेपाल हो या पाकिस्तान हो, कुछ भी हो, अमेरिका हो, कनाडा हो, ये यूनिट जो है वन मीटर, उसकी लेंथ चेंज होगी। Are you getting my point? तो जब भी किसी ऑब्जेक्ट का साइज नापना था तो अपन ने एक क्वांटिटी डिफाइन करी, that is length. कौन सी क्वांटिटी डिफाइन करी? लेंथ, जिसके unit metre, centimetre, millimetre, kilometre, बहुत सारी यूनिट्स है जिनके बीच में अपन कन्वर्जन देखेंगे। और वो भी इतना सिंपल तरीके से आपको मैं याद कराऊँगा ना कि टेंशन लेने की तो कोई बात ही नहीं रहेगी। चलो नाउ, अब मान लो आपने फोन करके अपनी फ्रेंड को बोला कि भैया शाम को मिलते हैं। अब शाम को कितने बजे? कि शाम मतलब भाई चार पांच छह सात आठ सब तो शाम ही है आपका, ठीक है। सूरज कम हो गया, सूरज ढलने वाला है तो शाम हो गई आपकी। तो अब भैया वहाँ पर आपकी जो फ्रेंड है, मस्त सुंदर सी फ्रेंड वहाँ बैठ के वेट कर रही है, एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया। तो अब यहाँ पर भी आपको एक क्वांटिटी डिफाइन करने की जरूरत थी एग्जैक्ट, कि भैया आपने बता दिया फोन में कि भैया मैं पांच बजे मिलूँगा, तो पांच बजे क्या डिफाइन करना पड़ा? टाइम। तो इस चीज के लिए, मेजरमेंट के लिए अपन ने क्या डिफाइन किया? टाइम। कौन सी क्वांटिटी डिफाइन करी? टाइम। जैसे साइज के लिए कौन सी क्वांटिटी डिफाइन करी थी अपन ने? साइज के लिए लेंथ। वैसे ही कोई भी चीज को कितना देरी हो गया मोशन होते या कितना देर आप वेट किए, इस चीज के लिए जो अपन ने क्वांटिटी डिफाइन करी टाइम। अब टाइम देख क्या बोल सकते हो कि मैंने चालीस मिनट वेट किया, तुम एक घंटा लेट हो, ठीक है, क्लास में तुम पांच मिनट लेट आए हो, तो ये क्वांटिटी ये जो मेजर कर रहे हो आप, क्या पांच मिनट लेट आए हो, तो ये भी मेजरमेंट है। किस चीज का? टाइम का। और टाइम का मेजरमेंट के लिए अपन ने यूनिट डिफाइन, डिफाइन करी second, minutes, hours, day, year, month, ये सब क्या है? ये सारी यूनिट्स है किसके लिए? आपकी टाइम के लिए। मतलब एक मिनट जितना मेरे लिए है वो एक मिनट अमेरिका वालों के लिए है, वो एक मिनट you know China वालों के लिए भी है, सबके लिए एक मिनट उतना ही, एक सेकंड मेरे लिए टक, एक सेकंड टक, वो ही सबके लिए है। हाँ, अगर बाहर स्पेस में जा रहे हो, मूव कर रहे हो तो अलग है, वो रिलेटिविटी वगैरह वो सब छोड़ो, अभी वो सबकी बात नहीं करनी, ठीक है। कई लोग you know थोड़ा मूवीज वगैरह देखते होंगे तो आपको पता होगा, हॉलीवुड की काफी सारी मूवीज में यूज कर लिया जाता है। चलो खैर वो सब की बात नहीं कर रहे। तो समय जो मेरे लिए एक सेकेंड है वही बाकी के लिए भी है। तो अपन ने यूनिट ऐसे डिफाइन कर दी जो पूरे दुनिया में एक्सेप्टेबल है। Are you getting my point? तो टाइम का जरूरत पड़ा है कि नहीं? नहीं तो बेचारे वेट करते रह जाएँगे बिना टाइम के। सोचो कैसे बताओगे ट्रेन आने वाली है, कितने बजे आएगी, भैया किसी को कोई पता ही नहीं है बिना टाइम के, कितने देर में पहुंचोगे कहीं पर, कुछ भी नहीं डिफाइन कर सकते। सोचो कितना जरूरी है टाइम मेजर करना। नेक्स्ट।
मान लो आप सब्जी खरीदने गए, आपने बोला भैया सौ अंगूर दे दो, अब वो गिन रहा है एक दो तीन चार, बेचारा तो निपट जाएगा गिनते गिनते, है कि नहीं। और फिर आपने बोल दिया भैया चलो टेन एप्पल्स, हो सकता है किसी दिन एप्पल बड़े हो किसी दिन छोटे, तो किसी दिन उसका लॉस हो जाएगा, किसी दिन उसका प्रॉफिट। तो यहाँ पर भी अपन को कुछ एक क्वांटिटी मेजर की कोई चीज कितना है, वजन कितना है, तो उसके लिए अपन ने W E I G H T weight को डिफाइन किया। अपन ने एक क्वांटिटी डिफाइन करी भैया, जैसे लंबाई चौड़ाई नापने के लिए क्या करी, लेंथ, है कि नहीं। किसी भी ऑब्जेक्ट का साइज, लंबाई, वो है कितना बड़ा कितना छोटा, ये नापने के लिए अपन ने लेंथ डिसाइड किया। कितना देर हुई है ये नापने के लिए अपन ने टाइम को डिफाइन किया। वैसे कोई चीज कितनी है, उसके अंदर कितना मास प्रेजेंट है, उसके लिए अपन ने जो क्वांटिटी डिफाइन करी दैट इज वेट, जिसका आपको मालूम होगा यूनिट केजी, ग्राम, ये सारी यूनिट्स क्या है, वेट की यूनिट्स हैं। मिलीग्राम, डेसीग्राम, ठीक है, अभी और भी बहुत, बहुत सारे पढ़ेंगे, milli, centi, decimetre, deca, hecto, kilometre, ठीक है। तो टेंशन नहीं, पूरा याद कराऊँगा, डोंट वरी। अभी तो खाली मैं ये बता रहा हूँ कि इंपॉर्टेंस सोच रहे हो, अभी तो ये खाली एक एक इंपॉर्टेंस है अपने डे टू डे लाइफ में, आजू बाजू देखो। और अभी जो रिसर्च हो रही है, साइंटिस्ट लोग जो बनाते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स बनाते हैं, आपके लिए इतनी सारी चीजें बन रही हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस बन रहे हैं, इतनी सारी डे टू डे लाइफ में आपकी मशीनें बन रही हैं। सोचो अगर ये सब क्वांटिटी ना बना पाए तो ये सब में कोई भी पॉसिबल है ना, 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 ना। समझ में आ रहा है क्या? फिर वैसे ही पानी टंकी आप खरीदने गए, आपको पता ही नहीं है भैया आपकी रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा पानी चाहिए, बहुत कम, कितना, दुकानदार वाला ठग देगा आपको, भैया इसमें बहुत पानी आता है उसमें कम, भैया बहुत कम कितना ये तो बताओ। तो आपको मालूम होगा इसके लिए अपन ने कौन सी क्वांटिटी डिफाइन करी थी, वॉल्यूम, पिछले चैप्टर में पढ़ा था ना वॉल्यूम। थ्री डायमेंशन ऑब्जेक्ट्स में कितनी जगह है अंदर, कितनी अंदर स्पेस है थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट्स में, तो उसको अपन किससे डिफाइन करते थे, वॉल्यूम। अब ये इसके नीचे का जो ये है जगह, क्या उतनी जगह जमीन में है कि नहीं, उसके लिए टू डायमेंशनल स्पेस के लिए अपन ने क्या डिफाइन किया था, एरिया। तो देखो एरिया एंड वॉल्यूम कितना जरूरी है। तो क्या आपको मैंने अभी जितने भी एग्जांपल्स दिए उससे ये बात समझ में आई कि क्यों जरूरी है मेजरमेंट करना, टाइम का मेजरमेंट, लेंथ का मेजरमेंट, वेट का मेजरमेंट, टेम्परेचर का मेजरमेंट, ठीक है, वॉल्यूम का मेजरमेंट, एरिया का मेजरमेंट, ये सारे के सारे मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यस, चलो तो आज के इस लेक्चर में तो अपन ने खाली इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ा, ठीक है, कि क्या-क्या इंपॉर्टेंस है पूरे के पूरे मेजरमेंट का। अब एक्चुअल में तो अपन ये चैप्टर को कल से स्टार्ट करेंगे। कल से आप देखोगे, कल से अपन मैट्रिक सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, एसआई सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ सिस्टम इंटरनेशनल के बारे में पढ़ेंगे कि यूनिट्स क्या होती हैं और मैट्रिक यूनिट्स क्या होती हैं, फिर उन सब के बीच में कन्वर्जन, जैसे अलग-अलग, अभी तो आपको ज्यादा से ज्यादा यही याद होगा किलोमीटर मीटर, बट और भी होता है सेंटीमीटर, मिलीमीटर, डेसीमीटर, डेकामीटर, हेक्टोमीटर, तो इन सब के बीच में क्या रिश्ता है और मैट्रिक सिस्टम किसको बोलते हैं, ये सब जानेंगे आप नेक्स्ट एपिसोड में। तो तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।